एक दिन में अपने डैड की साथ उनके दोस्त के घर गया क्यूंकि उन्होंने एक नया घर खरीदा था वो एक बहुत पुराना घर था वहाँ जाकर डैड अंकल के साथ रेनोवेशन का काम करने लगे और मैं रसोई से बेबी के लिए दूद लेने गया रसोई में एक बेस्मेंट था कि यूरो सिटी में मैं उसे चेक करने लगा और तब ही अंदर से एक हाथ मुझे खीचने लगा मैंने अंदर देखा कि दो डरावनी आके मुझे अंदर की तरफ खीच रही है मैंने चिला कर डैड को बुलाया और उनके आते ही वो राक्षस अंदर भाग गए फिर हमने पूरा बेस्मेंट पुलिस से भी चेक कराया लेकिन उन्हें वहां कुछ नहीं मिला जिसके बाद उन राक्षसों ने मेरे अंकल को भी बहुत परिशान किया और उन्होंने फिर वो घर खाली कर दिया